दोस्तो साल 2018 में रिलीज हुई फिल्म जलेबी बॉलिवोड इंडस्ट्री की उन फिल्मों में से एक है जिसने सिर्फ और सिर्फ अपनी कहानी के दम पर दर्शों हो से खुब तारीफ है असल की और उनी किरदारों में से एक था आईशा के पिता का जिन्होंने एक पिता की भूमिका को बड़ी खुबसूरती से परदे पर प्रिजन्ट किया लेकिन दोस्तों आज आईशा के पिता का करदार निभाने वाले इस अभनेता के बारे में तो आप सब जानते हैं पर क्या इनकी पत्नी के बारे में जानते हो कौन है क्या करती कैसी दिखती हैं अगर आप इनकी पत्नी के बारे में जानना चाते हो थो हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रही है साथ ही बॉलिवड इंडस्ट्री की इस सूपरेट फिल्म के लिए हमारे वीडियो को लाइक भी कर दीजी फिल्म जलेबी में आईशा के पिता का करदार निभाने वाले अबनेता का रियल ने महिश ठाकूर है जिनका जन्म एक अक्टूबर 1979 को मुंबई में हुआ और इन्होंने यही से अपनी शुरुवाती पढ़ाई गमप्लीट की और USA से MBA की डिगरी हसिल की अगर बात करें इस talented actor के acting career की तो इन्होंने अपने acting career की शुरुवा छोटे पर पर प्रसारित होने वाले serial तु-तू मैमै से की जो साल 1994 में TV पर आया था इस serial में इन्होंने रवी जानू का किरदार किया जो दर्शकों को धुब पसंद आया और इसी के चलते इन्हें 1999 की ब्लॉक्बस्टर फिल्म हम साथ साथ हैं में सहाय अभनेता के तौर पर आनंद बाबु का इंटरस्टिंग करेक्टर निभाने का मौका मिला जिसमें इन्होंने अपने किरदार से दर्शकों का दिल जीत लिया और इनके इसी शांदार अभने को देखते हुए कई फिल्म प्रिडूसर और डिरेक्टर ने इन्हें और भी कई फिल्मों में काम करने का मौका दिया जिसके बाद इन्होंने एक से बढ़कर एक सूपरेड फिल्मों में काम किया जिसमें जै हो आशिकी टू और जलेबी जैसी सूपरेड फिल्मी शामिल है अपने एक्टिंग करियर में सूपरेड फिल्मे के देने के बाद भी आज भी इन्होंने अपने एक्टिंग सफर को जारी रखा है और हाली में छोड़े परदे पर प्रसारित हुआ सीरियल इश्क बाज में ये अभने करते हो दिख रहे है अगर बात करें इस मल्टी टेलेंटेड एक्टर की वाइफ की तो उनकी पतनी का नाम सपना ठाकूर है जिनके साथ इन्होंने काफी सालों पहले अपना घर बसाया था आपको बता दे सपना ठाकूर एक हाउस वाइफ है जो अपने घर पर पर परिवार का पूरा ध्यान रखती है और लाइम लैट से दूर रहती है अगर बात करें सपना ठाकूर की खुबसूरती की तो ये बड़े खुबसूरत और स्टालिश है जैसा के इनकी तस्यूर में आप देख पा रहे हैं तो दोस्तों आपको अब इनेता महिश ठाकूर और उनकी पत्मी सपना ठाकूर में से कौन सबसे ज़ाद स्टालिश लगा उनका नाम कॉमेंट बक्स में बता दो साथ ही बॉलिवूर्ट से जुडियो ऐसी ही इंट्रस्टिंग खबरों को जाननी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी गर दो